सो गाइस अगर आप अपने सैमसंग के स्मार्टफोन के बैक पैनल पर डबल टैप कर रहे होंगे तो आपके फोन में स्क्रीनशॉट कैप्चर नहीं होगा, लेकिन देख सकते हैं मेरे फोन के बैक पैनल पर सिर्फ डबल टैप करने पर ही जो स्क्रीनशॉट है वो कैप्चर हो जाता है। लेकिन इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद में ये आप भी अपने सैमसंग के किसी भी स्मार्टफोन में कर पाएंगे। उसके अलावा जब भी मैं फ्री होता हूं तो अपने स्मार्टफोन के सेटिंग्स में जाकर स्क्रॉल डाउन करने के बाद में सॉफ्टवेयर अपडेट में जाकर सॉफ्टवेयर अपडेट चेक करता हूं कि मेरे स्मार्टफोन में सॉफ्टवेयर अपडेट तो नहीं आया है। लेकिन उसके लिए मुझे सेटिंग्स ओपन करने के बाद में यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना पड़ता है, उसके बाद में मुझे सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन में जाना होता है। लेकिन अब जब भी मैं सेटिंग को ओपन करता हूं, यहां पर आप देख सकते हैं जो सॉफ्टवेयर अपडेट है वो सबसे ऊपर आ चुका है। तो यार इस तरह से आपको बहुत ही कमाल के न्यू फीचर्स आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं जो आप अपने सैमसंग के किसी भी स्मार्टफोन में यूज कर सकते हैं। सो गाइस वैसे तो Samsung good lock में बहुत सारे कस्टमाइजेशन ऑप्शंस अवेलेबल है, लेकिन रिसेंटली सैमसंग ने एक बहुत ही यूजफुल फीचर को good lock एप्लीकेशन में ऐड किया है जिसका नाम है Registar. यहां पर आप देख सकते हैं कि इस ऐप को सैमसंग ने good lock ऐप में अभी रिसेंटली ऐड किया है, जो बहुत ही यूजफुल ऐप है। सो यहां पर आपको इसको इंस्टॉल करना है और अगर आपको नहीं पता है कि good lock एप्लीकेशन को आपको कहां से इंस्टॉल करना है तो आपको गैलेक्सी स्टोर में जाना है। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद में यहां पर आपको सर्च करना है Good lock. जैसे ही आप Good lock सर्च करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं जो Good lock एप्लीकेशन है वो आ जाएगी। आपको यहां से इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहां पर आपको लाइफ अप वाले पर टैप करना है और यहां पर टैप करने के बाद में आपको एक Registar का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जब आप इस पर टैप करेंगे तो टैप करने के बाद में ये आपको गैलेक्सी स्टोर में ले जाएगा, वहां से आपको इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद में ये ओपन हो जाएगा और कुछ इस तरह का इंटरफेस यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। सो इसके मैं सारे फीचर्स आपको वन बाय वन एक्सप्लेन करूंगा और बहुत ही यूजफुल कमाल के न्यू फीचर्स है, लेकिन वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना। अगर एंड तक नहीं देखेंगे तो आप कोई भी एक यूजफुल फीचर जो है वो मिस कर देंगे। सबसे पहले बात करते हैं यहां पर सबसे पहले ऑप्शन की, जिसमें है कस्टमाइज योर सेटिंग्स होम। तो इस पे आप जब टैप करेंगे तो टैप करने के बाद में यहां पर आपको थ्री ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। सो सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है menu order and group settings, इस पर टैप करेंगे तो यहां पर आपके फोन में जितनी भी सेटिंग्स होगी वो सारी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी। अब यहां से आप इनके ऑर्डर्स को चेंज कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं मैंने जो सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन था उसको सबसे ऊपर सेट किया हुआ है। यहां पर आप जब एरो एरो पर टैप करेंगे तो एरो पर टैप करने के बाद में आप अपने हिसाब से जहां पर आप इसको सेट करना चाहें वहां पर आप इसको ले जाकर सेट कर सकते हैं और यहां से आप सेव कर सकते हैं। तो इस तरह से आप जो सेटिंग्स के ऑर्डर्स हैं वो बिल्कुल चेंज कर सकते हैं, जो मुझे बहुत ही यूजफुल लगा अपने अकॉर्डिंग। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सैमसंग के सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन में जाने के लिए मुझे स्क्रॉल डाउन करना पड़ता था, लेकिन अब स्क्रॉल डाउन करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ये ऊपर ही यहां पर शो हो रहा है। इसके अलावा अगर आप सेटिंग्स को रीसेट करना चाहें पहले जैसे, उसके लिए आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर रीसेट करना है। तो जैसे आप रीसेट करेंगे तो जो ऑर्डर है वो फिर से वही आ जाएगा जो आपको सैमसंग की सेटिंग्स में बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पर रिवर्ट का ऑप्शन भी है, जैसे ही रिवर्ट करेंगे वही जो ऑर्डर है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको ये काफी यूजफुल फीचर देखने को मिलता है Registar ऐप में, जो सबसे पहले मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। उसके बाद में यहाँ पर शो द अकाउंट्स नेम, जैसे ही आप यहाँ पर टैप करेंगे तो यहाँ पर नेम और निक नेम का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर जब भी आप सेटिंग्स ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको नेम देखने को मिलेगा। अगर आप निक नेम ऐड करते हैं तो आपको यहाँ पर निक नेम का भी ऑप्शन जो है वो देखने को मिल जाता है। उसके अलावा बात करते हैं यहाँ पर अगले ऑप्शन की, तो यहाँ पर है हाइड एंड ईमेल एड्रेस। इसको टैप करेंगे तो यहाँ से जो सेटिंग में आपका जो ईमेल एड्रेस शो हो रहा था वो यहाँ से हाइड हो जाएगा। तो ये था फर्स्ट वाला ऑप्शन जिसमें मैंने आपको सारे फीचर्स एक्सप्लेन कर दिए। उसके बाद में यहाँ पर सेटिंग्स चेंज हिस्ट्री, यहाँ पर आप टैप करेंगे तो रिसेंटली आपने अपने स्मार्टफोन की सेटिंग्स में जितने भी चेंजेस किए होंगे वो सभी यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो ये भी काफी यूजफुल फीचर है जिसमें आप देखकर पता लगा सकते हैं कि आपने रिसेंटली सेटिंग्स में क्या चेंजेस किए हैं। तो यहाँ पर हो जाते हैं हम बैक, और बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको सर्च ऑप्शंस देखने को मिलेगा, जिसमें यहाँ पर आपको डिस्प्ले पॉलिसी में मेनू ऑर्डर देखने को मिलेगा और एक एक्यूरेसी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको दो फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, अलाउ क्रिएशन ऑफ शॉर्टकट्स और हाइड टेक्स्ट सजेशन। इन दोनों का अगर आप यूज करना चाहें तो यहां से ऑन करके आप इसे यूज कर सकते हैं। उसके अलावा बात करते हैं अगले फीचर की, तो ये बहुत ही यूजफुल फीचर हो सकता है जिस पर आपको बैक टैप एक्शन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसको अगर आप ऑन करते हैं तो यहां पर आपको थ्री ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। इवेंट डिटेक्शन, नोटिफिकेशन, इसे आप ओपन ऑन कर सकते हैं। और अगला जो ऑप्शन है यहां पर आप डबल टैप का, जिस पर आप टैप करेंगे तो यहां पर आपको बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जिस पर आप बैक पर डबल टैप करेंगे तो यहां पर मैंने टेक स्क्रीनशॉट सेव किया है, तो जब भी मैं डबल टैप करता हूं बैक पर तो जो स्क्रीनशॉट है वो आ जाता है। उसके अलावा मैं यहां पर शो रिसेंट ऐप्स करता हूं तो देख सकते हैं मैं जब भी डबल टैप करूंगा तो रिसेंट ऐप जो है वो ओपन हो जाएगी। तो कुछ इस तरह से ये फीचर आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद है ट्रिपल टैप। ट्रिपल टैप में यहाँ पर आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। उसमें अगर आप बैक बटन करते हैं तो देख सकते हैं ट्रिपल टैप करते ही one two three, triple tap करते ही आप बैक आ जाएंगे। तो कुछ इस तरह से आप ये फीचर्स यूज कर सकते हैं जो बहुत ही यूजफुल मुझे लगा। तो यहाँ पर आपको जो लास्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है उसको अगर आप टैप करेंगे तो टैप करने के बाद में ये फीचर अभी ऑन है। तो यहाँ पर ये फीचर काम करता है साइड की प्रेस एंड होल्ड एक्शन। तो जब भी आप इसको प्रेस करेंगे या होल्ड करेंगे तो यहां पर आपको ये सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। जैसे मैंने यहां पर बैक बटन सेलेक्ट किया हुआ है, जब भी मैं इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखता हूं तो यहां पर जो पेज है वो बैक हो जाता है, जिसे आप कुछ इस तरह से यूज कर सकते हैं। तो इसमें कुछ और भी ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको म्यूट और अनम्यूट ऑन वॉल्यूम्स को सेलेक्ट करना है तो जब भी आप इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे आपका फोन जो है वो वाइब्रेट वाइब्रेशन मोड पर चला जाएगा और फिर से आप इसको अगर प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे तो नॉर्मल मोड पर आ जाएगा। तो यार ये बहुत ही यूजफुल फीचर जो सैमसंग ने Registar ऐप में ऐड किए हैं Samsung good lock ऐप में। सो, अगर आप भी यूज कर रहे हैं सैमसंग का कोई भी स्मार्टफोन तो यार ये सारे फीचर्स आपको एक बार जरूर से ट्राई करनी चाहिए आपके स्मार्टफोन में। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और Good Lock एप्लीकेशन के ही दो कमाल के यूजफुल फीचर के लिए इस वीडियो को एक बार से जरूर से चेकआउट करना। और चैनल पर अगर आप न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि यहां पर आपको इसी तरह की interesting, informative and useful videos देखने को मिलती रहती है। सो मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.